गुड इवनिंग friends, तो एक बार फिर से हम हाजिर हो चुके हैं आप सभी के बीच हिंदी का क्लास लेकर। यानी आज के इस क्लास में हम आपको जो है ना हिंदी के किताब के माध्यम से हिंदी पढ़ना सिखाएंगे। तो आइए आज की इस क्लास को हम शुरू करते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले इस क्लास को कर दीजिए लाइक, क्योंकि आप बाद में भूल जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए आज का हमारा स्टोरी है अहिंसा परमो धर्म, ठीक है। तो आप जो है ना एक एक शब्द को ध्यान से और लास्ट तक देखिएगा, ताकि आपको पढ़ना भी आ जाएगा और इसमें से कोई भी शब्द यदि लिखने को आता है तो आप आसानी से सही सही लिख पाइएगा, ठीक है। तो आइए यहाँ पे हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए प्रथम दृश्य, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक विशाल मैदान में मगध सैनिकों का शिविर लगा हुआ है। सम्राट अशोक चिंतामग्न इधर उधर टहल रहे हैं। अशोक स्वयं से, देखिए यहां पे आधा स व य के ऊपर जो बिंदी है ना, तो इसका उच्चारण आधा म के रूप में होगा। स्वयं से आज चार वर्ष से कलिंग युद्ध हो रहा है। दोनों ओर के हजारों सैनिक मारे जा चुके हैं, परंतु हमें अभी तक सफलता नहीं मिल पाई है। पता नहीं इस युद्ध का क्या परिणाम होगा। एक गुप्तचर का आगमन।
गुप्तचर, देखिए गुप्तचर क्या कह रहा है, महाराज की जय हो। अशोक, देखिए अशोक क्या कह रहे हैं, क्या समाचार लाए हो गुप्तचर। गुप्तचर, महाराज कलिंग के दुर्ग के फाटक आज भी बंद है। अशोक, क्या कलिंग के दुर्ग के फाटक आज भी बंद हैं? गुप्तचर, हाँ महाराज। अशोक क्रोधित होते हुए, बंद हैं तो खुल जाएंगे। जाओ और जाकर सेनापति से कह दो कि कल सेना का संचालन मैं स्वयं करूंगा। द्वितीय दृश्य, प्रातः काल का समय, अशोक सेना के सम्मुख अपने घोड़े पर सवार, सामने कलिंग का दुर्ग है। अशोक, मेरे बहादुर सैनिकों, इस युद्ध को होते चार साल हो गए, परंतु हम कलिंग पर विजय प्राप्त नहीं कर पाए। आओ आज हम अपनी मातृभूमि की शपथ ले कि या तो आज हम कलिंग के दुर्ग पर अधिकार कर लेंगे, नहीं तो सदा के लिए मौत की गोद में सो जाएंगे। सभी सैनिक महाराज अशोक की जय। अचानक अशोक की दृष्टि आस पास जाती है। सारी युद्ध भूमि खून से लाल हो चुकी है। टूटे हुए अस्त्र शस्त्र रथ के पहिए इधर उधर फैले हुए हैं। अशोक अपने घोड़े से उतरकर कुछ कदम चलता है। अचानक उसके पांव से कुछ टकराता है। वह चौंककर नीचे देखता है। किसी सैनिक का टूटा हुआ कवच है, उस पर लगा रक्त अभी तक गीला है। अशोक का हृदय द्रवित हो उठता है। सहसा इसी बीच कलिंग के दुर्ग के फाटक खुलते हैं। कलिंग नरेश की कन्या पद्मा स्त्रियों की सेना का संचालन करती हुई दिखाई देती है। पद्मा आगे बढ़कर सेना से, बहनों तुम वीर कन्या और वीर पत्नी हो। जिस सेना ने तुम्हारे पिता, पुत्र, भाई और पति की हत्या की है, वह तुम्हारे सामने खड़ी है। आज उसी से तुम्हें लोहा लेना है। तुम प्रण करो कि अपनी जन्मभूमि को पराधीन होते देखने से पहले सदा सदा के लिए अपनी आंखें बंद कर लोगी। अशोक स्वयं से, क्या मुझे अब स्त्रियों से युद्ध करना पड़ेगा? ना ना, मैं स्त्री से युद्ध नहीं करूंगा। पद्मा से, तुम कौन हो देवी?
पद्मा, मैं कलिंग नरेश की कन्या पद्मा हूँ। मैं हत्यारे अशोक से युद्ध करने आई हूँ। कहाँ है मेरे पिता का हत्यारा अशोक? अशोक बहुत हो चुका। राजकुमारी, सम्राट अशोक इतना भी नीच नहीं है कि स्त्रियों पर शस्त्र उठाए। मैं अब युद्ध नहीं करूंगा। अपने सैनिकों की ओर मुड़कर, सैनिकों अपनी तलवार फेंक दो। आज से सम्राट अशोक तुम्हें कभी भी आक्रमण की आज्ञा नहीं देगा। सभी सैनिक अपनी तलवार फेंक देते हैं। पद्मा, तो जाइए नरेश, स्त्रियां भी निहत्थों पर वार नहीं करेंगी। आप अपनी प्रतिज्ञा की रक्षा कीजिए। स्त्री सेना दुर्ग में वापस चली जाती है। तो फ्रेंड्स, ये रहा आज का हिंदी का क्लास, और आप जो है ना इसको अच्छे तरीके से पढ़े होंगे और समझ भी गए होंगे। और इसमें जो भी words है उसको आप ध्यान से रखिएगा, यानी जो भी इसमें शब्द था उसको आप ध्यान से रखिएगा। यदि वही शब्द आपको लिखने को आता है कहीं पे भी तो आप उसको आसानी से लिख दीजिएगा और पढ़ दीजिएगा। तो चलिए आज के इस हिंदी पढ़ने क्लास में बस इतना ही। आप जो है ना इस क्लास को अपने सभी फ्रेंड को शेयर कर दीजिएगा और कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा कि आज का क्लास आपको कैसा लगा है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके Bell icon को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हम जब भी क्लास अपलोड करेंगे आप तक पहुंचता रहेगा। जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।